एक फोजी का दर्द क्या होता है उन कुर्सिवारों को दिखाना चाहूंगी बताना चाहूंगी एक फोजी की मजबूरी हमें मत छुट्टी दो हमें मत छुट्टी दो मत बत्ता दो बस काम यही अग करने दो चाहे वेतन आधा कर दो और कुतों में गोली भरने दो हर हर मोधी घर घर मोधी यह नारा सर के पार गया इक दो कोड़ी का जेहादी सैनिक को थपड मार गया अरे थपड खाए गदारों के इतने भी मजबूर नहीं हम भारत मागे सैनिक है कोई भड़े के मजबूर नहीं अब और नहीं लाचार करो हम जीते जी मर जाएंगे खुद को देख न पाएंगे इस वर्दी पर शरमाएंगे फोजी वर्दी पर शरमाएंगे या तो कस्मीर उन्हें दे दो अरे सुन लो सुन लो दिल्ली वालो सुन लो या तो कस्मीर उन्हें दे दो या आरपार का काम करो अब सैना को दो जिम्मेदारी तुम दिल्ली में आराम करो तुम कुरसी पे आराम करो इस राजनीति ने गाटी को सरदर्द बना कर छोड़ा है भारत के वीर जवानों को ना मर्द बना कर छोड़ा है मा का आचल सुच रहे हम दागी भी बन सकते है दिल्ली गर यूही मोन रही हम बागी भी बन सकते है हम बागी भी बन सकते हैं एक मा कस्मीर में पिटने वाले फोजी बेटे से क्या कहती है जब देखती है कि उसका बेटा किस तरह गदारों से थपड़ खा रहा है तो क्या कहती है कि फोन किया माने बेटे को तूने नाप कटाई है तेरी बेहना से सब कहते बुझ दिल तेरा भाई है बुझ दिल तेरा भाई है अरे ऐसी भी क्या मजबूरी थी एए बेटा ऐसी भी क्या मजबूरी थी ऐसी क्यालाचारी थी कुछ कुछ कुटों की टोनी कैसे तुम सेरों पर भारी थी तुम सेरों पर भारी थी गीदर बेटा पैदा करके वो मा कहती है एक फोजी से के गीदर बेटा पैदा करके मैंने कोखल जाई है तेरी बेहना से सब कहते बुजदिल तेरा भाई है बुजदिल तेरा भाई है अब वो फोजी अपनी मा के बात सुनकर कहता है के मा इतना भीला चार नहीं था मा मेरी मजबूरी थी उपर से फर्मान नहीं था चुपपी बहुत जरूरी थी सरकारे ही पिटवाती है मा हम कौन गदारों से गोली का आदेश नहीं है दिल्ली के दर्बारों से गिन गिन कर मैं बदना लुँगा कसम या आज खाता हूँ तु गुडिया से कह दे मा ना बुजदिल उसका भाई है सुनकर नाता लो यारो सिर्फ शुनकर नाता लो यारो एक फोजी के दस्बातों को अढ़ोनी होने से पहले फैला दो इन बातों को तुम फैला दो इन बातों को बहना के सचे भाई हो तो सब को बता दो इन बातों को एक फोजी का दर्द भरत मता की जे भरत मता की जे भरत मता की जे झाल